हेलो गाइस वेलकम टू माई चैनल एजे मेडिसेंस मेरा नाम है अजीत और मैं आज आपके साथ नहीं वीडियो लेकर आया हूं कि मैं आपको बताओं दोस्तों कि आज हम बात करेंगे मॉक्सी काइंड सीवी 625 मॉक्सी काइंड सीवी 625 एक एंटिवाइटिक टैबलेट है जो कि मैंकाइंड फार्मा बनाती है मैं इस टैबलेट का डोज और वेनिफेड और साइड एफेक्ट तीनों बताऊंगा आप लोग हमारे वीडियो पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो वीडियो को लाइक करो और अगर वीडियो पसंद आती है तो आज रिवीव होने वाला मॉक्सी काइंड सीवी 625 का मैं आपको बता दूं कि इससे पहले भी मैंने कई वीडियो बनाई है अगर आप चाहो तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हो एज मेडिसिन पर चलिए आईए शुरू करते है वीडियो तो दोस्तों मैं आपको बता दूं मॉक्सी चाइंड सीवी 625 टैबलेट कितने के आती है मार्केट में वह टैबलेट यह आती है 153 रूपीज और यह आपको हर मेडिकल स्टोर प इसके क्या-क्या यूजिज है क्या-क्या मतलब इसके इसका क्या-क्या किसमें यूज कर सकते हैं से इसको हम यूज कर सकते हैं जो कई दिनों से कई बंदें को होता कि खांसी होती है वो ठीक नहीं होता तो इसे खांसी में भी चला जाता है जैसे किसी का घाओ है एक्सिडें में के लिए अलग दवाई आती है एजी थ्रोमाइसिन आती है वो अगर आप लोग काऊगे तो मैं उसके भी बना दूंगा वीडियो तो ये इसके काम है में काम इसके यहीं है अगर कोई जल जाता है ज्यादा तो उसके अंदर भी चला जाता है घाव को सुखाने के लिए और मैं आपको बता दूं कोई भी दवाई खाने से पहले आप जरू डॉक्टर की सला लें क्योंकि यह बहुत जरूरी है और बच्चे के लिए दोज नहीं है दवाई नहीं बनी है उसके लिए यह बड़ों के लिए ऐसे अगर जादा कोई जल गया या जादा कोई घाव हो दो दवाई इसके अंदर रहेंगे यह ही दो दवाई घाव को सुखाने में और ठीक करने में बहुत कारगर होता है इसके साइड इफेक्ट कुछ इस तरीके से दिखते हैं जैसे कि इचिंग होना यह कॉमन चीज है मैं आपको बता दो कि जादर दवाईों के साइड इफेक लग सकते हैं लेटरिंग बार बार लगती है मरोड़ होन लगते हैं तो कुछ यह सिंग्टम है और इस तरीके से आप इसे जान सकते हैं कि यह साइड इफेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो दोस्तों आज का रिव्यू यही तक खतम होता है नेक्स्ट वीडियो मिलता को आर से बढ़ा